आखिरकार tejashwi yadav अपने ही गठबंधन के नेता पर इतने नाराज होते हुए क्यों नजर आए? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar के डिप्टी सीएम tejashwi yadav कभी भी गलत चीजों को बर्दाश्त नहीं करते हैं। tejashwi yadav के अगर नेता कुछ ऐसी उलूल जुलूल बातें करते हैं तो tejashwi yadav उनका समर्थन करते हुए नजर नहीं आते हैं। एक बार फिर ऐसा ही हुआ है कि tejashwi yadav ने अपने ही दल के नेता पर विरोध जताया है। डीएमके सांसद दयानिधि मारन ने यूपी bihar के लोगों को लेकर एक विवादित बयान दिया, जिसको लेकर tejashwi yadav की ओर से प्रतिक्रिया भी सामने आ गई। tejashwi yadav ने सांसद के बयान की कड़ी निंदा करते हुए कहा कि इस तरह के बयानों से बचना चाहिए। bihar यूपी के मजदूरों की मांग कई राज्यों में होती है, दूसरे राज्यों में bihar यूपी के मजदूर न जाएं तो उनकी जिंदगी ठप हो जाएगी। ये बात लोगों को समझना चाहिए कि दयानिधि मारन ने कहा था कि उत्तर प्रदेश और bihar के हिंदी बोलने वाले लोग तमिलनाडु में आकर Toilet साफ करते हैं। tejashwi yadav ने कहा है कि करुणानिधि की पार्टी डीएमके जो है वो सामाजिक न्याय की पार्टी है, लेकिन उनके दल के लोगों ने bihar और यूपी को लेकर इस तरह की बातें कही है तो बहुत हम इसकी निंदा करते हैं। tejashwi yadav कहते हैं कि इस तरह के बयानों से दूसरे राज्य के नेताओं को बचना चाहिए। हम लोग हर किसी का सम्मान करते हैं और हम चाहते हैं कि अन्य राज्यों के लोग भी यूपी bihar के लोगों का सम्मान करें। bihar और उत्तर प्रदेश के खिलाफ डीएमके सांसद दयानिधि मारन की आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर bihar प्रदेश कांग्रेस के पॉलिटिकल अफेयर कमेटी के सदस्य डॉक्टर चंद्रिका प्रसाद यादव ने उन्हें लीगल नोटिस भेजा है। उन्होंने दयानिधि मारन से ये अपील की है कि वो पंद्रह दिनों के भीतर bihar और उत्तर प्रदेश के लोगों से माफी नहीं मांगे, नहीं तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। एक तरफ जहां डीएमके के सांसद दयानिधि ने जब से bihar और यूपी को लेकर ये विवादित बयान दिया है तब से राजनीति शुरू हो गई है। tejashwi yadav से जब इसको लेकर सवाल किया गया तो tejashwi yadav ने कहा है कि इस बात पर राजनीति ना करें और अगर उन्होंने ऐसी बातें कही है तो ये बेहद ही आपत्तिजनक बातें हैं, क्योंकि bihar और यूपी के मजदूर बाहर जाते हैं, काम करते हैं, तभी बाहर वाले लोगों की जिंदगी चलती है। अगर ये लोग ना जाएं तो उनकी जिंदगी ठप हो जाएगी और ऐसे ऐसे बयानों से नेताओं को बचना चाहिए। tejashwi yadav ने इसका जमकर विरोध किया है, साथ ही साथ उनके इस बयान की कड़ी निंदा की है। अब आने वाले दिनों में देखना होगा कि इस पर क्या bihar की राजनीति में नया मोड़ लेकर आता है और खास करके विपक्ष में खड़ी बीजेपी की सरकार इस पर क्या करती है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना है। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.